में नमा हर्दी कुर आपकर बाद फिर से स्वागत तें फार्मिंग भी थार्दी यूट्यूब चैनल में तो आश बड़े महम आपको बताना वा लोगों कि किन किन चीजों से आप मलचिंग कर सकते हैं और आपको मलचिंग क्यों करने चाहिए और किन किन चीजों के मतलब से ख्युक्त मैं से बतिनलते कर ने कृदी से चाहिए करने की क्यों करने का प्रता है क्यों को बहुत जज्यादे गर्मी लग चाहिए और राजस्तान में रहता हूं तो काफी जादा गर्मी यहां पे भी पड़ती है तो मैं आज आपके साथ शेर करूंगा यह इंफोर्मेटीव वीडियो कि आपको अपने पोदेगी मल्चिंग क्यों करनी चाहिए और कैसे करनी चाहिए तो इस वीडियो मां अंतर तक जुरूर बने रहेगा पहली चीज़ यस से मल्चिंग कर ने हैं कि अगयरे ठीज़ के मिल्क है और जब भी ऊपनी दालेंगी तो इस में नमी चाहि भी नगता ही जैका दीरे दीरे पानी में घुल के आपके परों को भी मिलते रहेंगे तो दोनों काम हो जाएंगे हमारे मंवें के भी हो जाएंगे और जो हमारे पोदे को बेसिकली जो मोस्टी नाइट्रोजन और फास्फोरेस अलग अलग न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं वो सब इसके अंदर मिल जाते हैं अगली जिससे आप मल्चिंग कर सकते हैं वह कोल कोईला जो होता मल्चिंग करने के लिए मल्चिंग कर सकते हैं एकदम फ्री काति मल्चिंग करने की चीज हो और जो इयुआ है कोको पीड सी साथे नाम नहीं जिसे जो बींटेहरे हो सबने कोकॉपीड करने का फायदा क्योंगा अगर आपardon कोपीड से मल्चिंग कर देंग और फिर पोदे की जो मिट्टी का मौशया रह ए उसको खोल कर करके रखेगी और कोकोपीट बहुत ही भेथरी चीज पोदे की मल्चिंग करने के लिए तो अगर मल्चिंग करना चाहते हैं और आप मार्केट से कुछ चीज लाना चाहते तो मैं तो आपको यह एडवाइस दूगा कि आप कोको पीटी लें वहना अगर आप मार्केट से नहीं लाना चाहते तो कोई चीज तो मैं आपको घर की एक दो चीज बता देता हूं जैसे घर की जो चीज होती है घर के आसपास काफी पत्रों के टुकडे पढ़े रहते हैं तो पत्रों के टुकडो करने का है बहुत ही बड़ी अरास्ता आप सुकर्थ से मल्चिंग करेंगे तो आपको बहुत ही बाड़ी जलते मिलेगा शूकर मार्केट से लाइट को थोड़ा भी इंफोल्मिघ्टि वी लगा विजॉट करीए और हमारे चिनओं को सबस्क्काइब नहीं कर्या तो यहılar अ वीडियो को उनके साथ भी शेर करिएगा आई होप आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो